यहीं पर
आदरणीय भंते जी, पर हाँ एक प्रश्न पर हमें प्रकाश डालिए कि धम्म और धर्म इसमें क्या अंतर है?
हाँ,
क्योंकि आजकल लोग अ, अगर देखते हैं धर्म बोलेगा तो तुरंत वो रिलीजन में चले जाते हैं। तो क्या सही में इसको कैसे जानना है धर्म और धम्म को?
देखो, सबसे पहली बात ऐसे विषयों को समझने के प्रति एक बात सभी समाज कार्यकर्ताओं ने, सभी धार्मिक नेता, सभी धार्मिक प्रवर्तकों ने और नेताओं ने एक बात समझ लेनी चाहिए कि पूरा समाज कभी भी बुद्धिजीवी नहीं हो सकता है। ये बात लोग समझना भूल जाते हैं और हर नेता, हर कार्यकर्ता, हर प्रवक्ता समाज को बुद्धिजीवी बनाना चाहता है। नहीं हो सकता, ये बिल्कुल नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। विशेष रूप से जब तक मनुष्य की आयु 500 साल के नीचे है तब तक तो आप अपेक्षा ही मत कीजिए कि पूरा समाज बुद्धिजीवी रहे। और जब दृष्टियां इतने ज्यादा मौजूद हो तब तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि समाज बुद्धिजीवी हो। और जब मनुष्य की आयु अस्सी हजार साल के ऊपर होंगे तब हम कह सकते हैं, तब कुछ चांस है कि मेजोरिटी, समाज का मेजोरिटी जो है बुद्धजीवी होगा। तो ये जो विषय है, ये जो है ना, ये बुद्धिजीवियों के विषय है कि धम्म बोले या धर्म बोले, ये बुद्धिजीवियों के विषय है, ये दार्शनिक विषय है। और दर्शन सभी के लिए नहीं होता है। प्रेम सभी के लिए हो सकता है, है ना, साधना सभी के लिए हो सकता है, साधना तो साधना भी कम है प्रेम के मुकाबले। लेकिन बुद्धिजीविता का जब विषय आ जाता है, है ना, तो हम नहीं कह सकते कि धम्म कहना चाहिए, धर्म कहना चाहिए, ये नहीं कह सकते। और ना ही ऐसा कह सकते कि ये पाली शब्द, ये संस्कृत शब्द है और ये हिंदी शब्द है, ये इंग्लिश शब्द है। इंपॉर्टेंट है कि इसको बोलने से आप क्या समझ रहे हैं। ये शब्द जाल में नहीं गिरना है आपको। हाँ, ये जो नहीं शब्द जाल है, धम्म धर्म धर्म, ठीक है, क्योंकि हर शब्द के तीन अर्थ होते हैं, तीन तरीके से वो शब्द समझा जा सकता है। एक तो वो शब्द संधि विग्रह करके जानो, ठीक है, कि किन शब्दों से बना है ये। दूसरा, वो शब्द की जो वो शब्द जिस साहित्य से, जिस भाषा से, उस साहित्य में, उस भाषा में उस शब्द की क्या परिभाषा है। और तीसरा, वो शब्द का अर्थ आज के समय में, मतलब व्यवहारिक समय में क्या अर्थ लगा रहे हैं। तो ये तीन तरीके से वो शब्द को जाना जाता है। अब समस्या यहाँ पे उत्पन्न हो जाती है, शब्द के शब्द को संधि विग्रह के साथ समझना और शब्द को उस साहित्य के संदर्भ में समझते हुए उसकी परिभाषा समझना, ये दोनों बुद्धिजीवियों का काम है, है ना। और ये तब काम आता है जब आप बहुत डेप्थली उतरना चाहते हैं साहित्यिक दृष्टिकोण से या किसी चीज की खोज में है, तब काम आता है। पर व्यवहारिक रूप में आप उस चीज को अपनी भाषा में कैसे समझ सकते हैं, ये ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आपकी भाषा में आपको धम्म नहीं पता तो मैं आपको नहीं समझा पाऊंगा कि धम्म मतलब क्या है, मुझे आपको धर्म के अर्थ में समझाना पड़ेगा। अगर मैं ये फॉरेन में जाता हूँ, वहां पे धम्म धर्म क्या पता उनको, हिंदी पाली भाषा नहीं पता, तो मैं उनको रिलीजन शब्द में ही समझाऊंगा, है ना। फिर जब वो डेप्थली उतरना चाहता है तो वो खुद ब खुद इस अर्थ में जान जाएगा, खुद ब खुद उसको मन बोलेंगे नहीं, धम्म इस प्रकार से भिन्न है, भगवान की शिक्षा इस प्रकार से भिन्न है, वो खुद समझेगा। पर शुरुआती समय में हमें इस प्रकार के वाक जाल में नहीं फंसना कि हम धम्म कहे या धर्म कहे। महत्वपूर्ण बात है कि मैं धम्म बोल रहा हूँ या धर्म बोल रहा हूँ, आप क्या समझ रहे हैं, आपको धारण करना कितना समझ रहा है। ये कैसा है कि बुद्धिजीवियों का काम है इस प्रकार से दोष निकलना, है ना। वरना क्या ये हर एक व्यक्ति ने अपने अपने समय के हिसाब से इस्तेमाल कर दिया। अब buddha को ही लेके देखिए, आप buddha के लिए भी लोगों ने अपने अपने शब्द तरीके शब्द इस्तेमाल किए ना, है ना। लोग अपने अपनी थाई लोग अपने अपने हिसाब से बोलते हैं, प्राबुद्ध चाव बोलते हैं वो लोग, है ना। तो हर कोई अपने अपने तरीके से धर्म को समझता है, और सम, समझना इंपॉर्टेंट है कि आप धर्म को समझ रहे हैं या नहीं। अब बाबा साहब की वे किताब पढ़ेंगे आप तो ठीक है, उन्होंने वहां पे अलग अलग किया है बुद्धानिस धम्मा में, पर जब आप क्रांति प्रतिक्रांति पढ़ेंगे तो आप धर्म शब्द इस्तेमाल किया बाबा साहब ने। तो फिलोसॉफिकल स्पेकुलेशन में गिरने से अच्छा इंपॉर्टेंट है कि आप धम्म को भगवान ने समझा है कि ये देखो ये इस प्रकार से पालन करना है, वो समझे या नहीं समझे वो इम्पोर्टेंट है। बाकी धम्म कहो या धर्म कहो या रिलीजन कहो, आप उसके एसेंस को एसेंस को समझ पा रहे हैं कि नहीं पा रहे हैं, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। क्योंकि आप कितना भी कुछ कर लो ना, लोगों को जो इस्तेमाल करना है वो इस्तेमाल करेंगे ही, ठीक है। अगर आप उस वही बात समझाने में जिंदगी लगा दोगे तो कैसा हो जाएगा, धर्म के पीछे छूट, भगवान की शिक्षा के पीछे छूट जाएंगी, लोग वाक जाल में डिबेट करना शुरू कर देंगे, है ना। हमें भगवान की शिक्षा साफ साफ है कि हमें इस प्रकार के स्टेटमेंट्स में या इस प्रकार के आर्गुमेंट्स में नहीं इन्वॉल्व होना है कि जिससे डिबेट हो। जितने सरल रूप में व्यक्ति की उलझने सुलझ सकती है उतने ही सम, उतने सरल तरीके से हमें अ, समझाना है। हमें ऐसा प्रयास नहीं करना है कि हम बहुत हटके हैं, हमें ये प्रयास करना है कि भगवान का मार्ग निर्वाण का मार्ग है, ये समझाना है लोगों को। फिर आप कौन सी भाषा का किन शब्दों का इस्तेमाल करते वो महत्वपूर्ण नहीं। भगवान के समय भी आते कुछ लोग बोल रहे थे कि भगवान आपके पूरे धर्म को छंदस भाषा में कर देते हैं, तो वो कहते नहीं नहीं, लोगों को उनकी भाषा में ही धर्म को समझने दो, तब जाके। अभी देखो पर इधर क्या कर रही है थाईलैंड में, अभी क्रिश्चियनिटी भी वही काम कर रही है कि लोगों की भाषा में ही वो लोग अभी धर्म को समझाने का प्रयास कर रहे हैं, वो नहीं अपने जो इंग्लिश वर्ड्स है ओरिजिनल सीन वगैरह उसको इस्तेमाल करने का प्रयास नहीं कर रहे। उस समय की जो लोक भाषा है वो उसी में वो लोग समझाने का प्रयास कर रहे हैं। तो धर्म लोक भाषा में समझाओ तो अच्छा है। हाँ, फिर जब आप आगे बढ़ रहे हैं धर्म में और क्लैरिटी क्लैरिफिकेशन चाहते हैं तो फिर मैं कहूंगा कि भगवान ने जिन शब्दों में समझा है उन्हीं शब्दों को फिर याद रखना भी शुरू करो। जब अच्छी प्रकार से समाधि का अभ्यास शुरू कर रहे हैं आप, स- प्रज्ञा का अभ्यास शुरू कर रहे हैं, तब आपको भगवान के शब्द उठाने पड़ेंगे। ये डिपेंड करता है कि आप किस चरण में, स- पहले चरण में चल रहा है तो धम्म धर्म में कोई अंतर नहीं है आपके लिए। पर जब चरण आपके आगे आगे बढ़ते जाएँगे, है ना, आप आगे आगे और ऊपर ऊपर दिशा में बढ़ते जाओगे, तो आपको धम्म धम्म ये ज्यादा महत्वपूर्ण रहेगा कि मुझे पटिवेदन या पटी पत्ती मेरा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो इंपॉर्टेंट हो जाएगा, है ना।